हेलो स्थो एसके लेक्ट्रों सोपम आपको सोहतों कैसे हैं आप सब भी आ सकते हैं आप बहुत अच्छे होंगे दोस्तों आओ जाके बहुत सारे अम्प्लिफायर आते हैं PBT-501 काफी सारे मोडल हैं आओ जाहो और दूसरी भी कंपनी होती हैं आपने यह देखा होगा उसके अंदर एक पॉड्ट जरूर यहाँ पर लिखा था common 70-100-100V तो यह जो पॉइंट है आता कहां से हैं और कैसे बनता है और यहाँ पर देखा होगा आपने आपने नौर्मल एम्प्लिफायर के अंदर क्या देखा होगा इस पीकर के लिए प्लस और माइनस होता है तो यह पॉ वीडियो के तरफ चल 59 वीडियो को Like कलेना और जो चैनलय पर पहली बार वीडियो को देख करेंए sustain को सब्सक्राइब जूरूर कलेना साथ ही साथ दोस्तों बैल आइकन को परेश करें जिसे आपको नहींց वीडियो मिलती रहे, तो जितने भी दोस्तो पहले को एम्प्लिफॉर होया करते थे, पुराने मोडल के दोस्तो इस तरह होया करते तो उनके अंदर double transformer मिलता था आपको जैसे कि ये undertone का amplifier है, जैसे हम पे एक transformer यह है और एक transformer हमारा वो design ही इस तरह से है कि इस पर audio आएगी तब ही output देगा क्योंकि यह mostly ऐसे amplifier होते हैं जादतर live में आप इन्हें किराई वागएर आप पर देते हो न यह amplifier जल्दी खराब नहीं होते हैं उसका एक बहुत बड़ा reason होता है अगर सही तरीके से बजाने से तो यह खराब होते ही न तो सबसे पहले में आपको यह पीछे का system बता देना चाहते हो इनका मतलब क्या है यह देखिए यहां लिखा common यह देखिए COM और 70 वोल्ट और 100 वोल्ट तो यह जो होते हैं यह यूनिट बजाने के लिए होते हैं यूनिट किसे बोलते हैं जो आपने यह नहीं होते हैं आप आज के साथ जो वोल्टे जाती हैं यहां पर एसी वोल्ट जाती है यह देख रहे हैं यह 70 वोल्ट और 100 वोल्ट बहुत ज्यादे बड़ी चलाने तो 100 वोल्ट पर लगा सकते हैं तो 16 वोल्ट पर चला सकते हैं असानी से कोई दिक्कत नहीं ठीक है और फिर अगला जाता है यहां पर 4 ओम और फिर 8 ओम तो यहां पर जो 8 ओम से हैं निया कि single speaker बजाने के लिए आप दो speaker को parallel में कर रहे हैं तो आप 4 ohms से बजा सकते हैं quality एक दम जबरदस्ता है कि common पे और यहां पे यानि कि आप किसी भी तरह का speaker का selection करना चाहेंगे ना तो आप इसे असानी से बजा सकते हैं 4 ohms का मतलब है यानि कि 2 speaker आप इसे असानी से बजा सकते हैं और दो unit अराम से बजा सकते हैं कोई दिक्कत आने वाली नहीं amplifier के अंदर अगर आप इसे यहां पे 2 ohms पे लगा होगे तो बहुत बड़ी दिक्कत आने वाली है यह जो output का transformer है यह खराब हो सकता है और यह आपके जो transistor लगे हो हीट हो सकते हैं चलिए आप बात करें तें इतने सारे option आते कहां से हैं लेकिन इसमें तो सब्सक्राइब दो इतार होते हैं तो मैं आपको बता देना चाहता हूं यहां पर दो transformer होते हैं तो power supply के लिए transformer यह जो लगा हुआ हुआ है यह power supply का transformer है यहाप टांस्वामर देख भा रहे हैं ठीक है यहापर हमारी power supply है यहापर driver section है इसका यहापर amplifier section है यहापर इसका audio section है और यह जो आप transformer देख रहे हैं यह हमारा output का simple is में देखें, यहां पर काफी सारे आपको pin मिलनी है, एक तरफ यहां पर शिर्फ ही पिन है, चार पिन में भी दोपिन एक जंग है और यह दोपिनों से यहां पर transistor से output हो रही है, तो यहां पर देख लिजे, अब इसमें दोस्तो पता कैसे लाइगा, 70 वोल्ट के लिए 100 वोल या इसको इस तरह से कर लेता हूँ है यहाँ पर दो वाइर बिल्कुल बारीक वाइर दिए हुए थी नाट्स दो बारीक वाइर तो मैं ज connecting तरह से दिखाइं दो हाँ आपको यहां देखें यह तो यहां बिल्कुल लाश्ट में होंगे तो जो बारीक वायर होंगे ना एक तरफ की तरफ तो एक तो होगा दोस्तो इसमें डबल वाला एक होगा दोस्तो सिंगल वाला तो देखें यहां पर बिलू वाला जो है मैं आउटपुट पर देखू तो बिलू वाला 70 वोल्ट पर है ठीक है अगर आमने अगले वाला बात करें यहां पर यह जो देख रहे हैं यहां पर यह वाला तो यह लगा हुआ हमारे 100 वोल्ट पर यानि कि यह जो बिच में होती है कोयल का बिच वाला एरिया जो होता है दोस्तों हमेंसा याद रखना है जैसे आपको कोई भी ट्रांस्वामर है ज स्मॉट वाले तार के साथ एक बर इक तार भी है तो यह जो आटपुट लोगते हैं यह तीन तार एक होते हैं मतलब हिया पर जीरो 70 वोल्ट और 100 वोल्ट यह तीन एक हो गए और यह 4 एक होते हैं हमारे जैसे कि आपने कोई भी ट्रांस्वामर बनाना सुरू करते हैं तो ज तरह से इसमें connection करने होते हैं अगर आपके पास यह transformer connection होने के लिए आए तो आपको याद रखना है जब आपके मोटे वाले तार होंगे न तो सबसे पहला आपका common होगा उसके जश्ट बराबर वाला आपका four ohms होगा उससे तुरंद नीचे वाला आपका दोस्तो eight ohms होगा उ तो कि तीसरी तार दोस्तो आपके six ohms वाले में या eight ohms वाले में जुड़ी मिले जैसे कि इसमे six ohms वाले में जुड़ी होई है तो यहाँ पर यह देखें यह 70 वोल्ट और यह 100 वोल्ट यह unit यादि की driver बजाने के लिए जो आपकी hatch up होती है यह आपके speaker बजाने के लिए हो उसके बाद में जो transformer से होएगी ना तब यहाँ पर हमारी output के selection होते है हमारे ठीक है four ohms, eight ohms और 16 ohms फिर उसके बाद में hf के लिए 70 वोल्ट और 600 वोल्ट ठीक है इस हिसाब से output में निकाले जाते है बहुत से में बहुतते हैं कि यह कहां से आ रहे हैं कैसे आ रहे हैं तो इ सब कुछ समझ में आ गया होगा इसमें four ohms, eight ohms का matter क्या होता है यह four ohms, eight ohms जो है ट्रांस वार्मारी सेलेक्ट करता है कि यहाँ पर कितने, इस loop पर कितनी ohms देने हैं इस पर कितने देने, connection कैसे करने हैं आपको हमने बता जिए, नई समझ में वीडियो को दुबार देखने